हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Tiger 3 मूवी की पहले दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बात करने वाले हैं और साथ ही बात करेंगे Tiger 3 मूवी पहले दिन पर कितने करोड़ की कमाई कर रही है और बॉक्स ऑफिस पर क्या नया रिकॉर्ड बना रही है, इन सब के बारे में बात करने वाले हैं। देखा जाए तो ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग ले चुकी है। अब ऐसे में देखने वाली बात होगी कि ये मूवी पहले दिन पर कितने बड़ी ओपनिंग ले रही है और बॉक्स ऑफिस पर क्या नया रिकॉर्ड बना रही है, इन सब के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप लोग भी daily box office collection video देखना पसंद करते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। बात करें Tiger 3 मूवी की तो Tiger 3 मूवी को आज पहले दिन पर एक अच्छी रिस्पॉन्स देखने को मिल रही है और आज दिवाली होने की वजह से इस मूवी के कलेक्शन में हल्की सी ड्रॉप देखने को मिल रही है, क्योंकि दिवाली के दिन पर लोग घर पर पूजा करते हैं, इस वजह से ज्यादातर लोग Tiger 3 मूवी को सिनेमा घरों में जाके नहीं देख सकते हैं। लेकिन जैसे इस मूवी की नेक्स्ट डे आएगी, इस मूवी के कलेक्शन में एक बड़ी जंप देखने को मिलने वाली है और ये मूवी रिकॉर्ड तोड़ कमाई करने वाली है। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में क्या कमाल कर पाती है और क्या नया रिकॉर्ड बना पाती है। आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। जहां बात करें एडवांस बुकिंग की तो एडवांस बुकिंग लेवल पर भी एक अच्छी कमाई कर चुकी है, लेकिन जहां जवान और पठान की बात करें उसके सामने थोड़ी सी कम है, लेकिन ये मूवी फिर भी बड़ी जंप लेने वाली है और बड़ी ओपनिंग लेने वाली है। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी पहले दिन पर कितनी बड़ी ओपनिंग ले पाती है और पहले दिन पर ये मूवी क्या रिकॉर्ड बना पाती है। 2023 की सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली मूवी तो नहीं बन पाएगी, लेकिन अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के मामले में कितने करोड़ की कमाई कर पाती है। जवान और पठान की तरह ये मूवी 1000 करोड़ की कमाई कर पाती है या फिर नहीं, आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और आप लोग Tiger 3 मूवी को देखने के लिए कितने एक्साइटेड थे ये भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस मूवी की स्टार कास्ट की। तो इस मूवी के स्टार कास्ट में देखने को मिलने वाले सलमान खान, कैटरीना कैफ और इमरान हाशमी देखने को मिलने वाले हैं। बात करें इस मूवी के बजट की तो इस मूवी का बजट है लगभग 300 करोड़ के आसपास और इस मूवी को हिंदी के अलावा तेलुगु और तमिल लैंग्वेज में भी रिलीज किया जा रहा है। अब देखने वाली बात होगी इन तीनों ही लैंग्वेज में क्या कमाल कर पाती है आज के दिन और अगले दिन पर ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर क्या नया रिकॉर्ड बना पाती है, ये तो देखने वाली बात होगी। बात करें इस मूवी की स्क्रीन काउंट की तो इस मूवी को इंडिया में 5500 स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। जहां बात करें इस मूवी के ओवरसीज की स्क्रीन काउंट की तो इस मूवी को ओवरसीज में लगभग 3500 स्क्रीन पर रिलीज किया गया है और इस मूवी को वर्ल्ड वाइड लगभग 9000 स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। के बाद अब देखने वाली बात होगी कि यह मूवी आगे आने वाले दिनों में क्या कमाल करती है और बॉक्स ऑफिस पर क्या नया रिकॉर्ड बनाती है। अब तो देखने वाली बात होगी कि ये मूवी 2023 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवी बन पाती है या फिर नहीं। लेकिन अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी पहले दिन पर कितनी बड़ी ओपनिंग ले पाती है और दूसरे दिन पर क्या कमाल कर पाती है। देखा जाए तो Tiger 3 मूवी पहले दिन पर एक अच्छी शुरुआत कर चुकी है और इस मूवी के आगे आने वाले दिनों में इस मूवी के कलेक्शन बढ़ने वाले हैं और ये मूवी रिकॉर्ड तोड़ कमाई करने वाली है।
आप लोगों को क्या लगता है ये मूवी आगे आने वाले दिनों में लाइफ टाइम कलेक्शन कितने करोड़ की कमाई करने वाली है? जवान और पठान की तरह ये मूवी 1000 करोड़ की कमाई करने वाली है या फिर नहीं? आप लोगों को क्या लगता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आज ये मूवी पहले दिन पर कितनी बड़ी ओपनिंग लेने वाली है और ये मूवी पहले दिन पर कितने करोड़ की कमाई करने वाली है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। भले ही Tiger 3 मूवी संडे के दिन पर रिलीज होकर कम कमाई कर रही है पहले दिन पर, लेकिन ये मूवी आगे आने वाले दिनों में सभी मूवी के रिकॉर्ड तोड़ने वाली है और बॉक्स ऑफिस पर नया रिकॉर्ड बनाने वाली है। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में कितने करोड़ कमाई कर पाती है और बॉक्स ऑफिस पर क्या नया रिकॉर्ड बना पाती है और 2023 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवी बन पाती है या फिर नहीं। आप लोगों को क्या लगता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए आप बात कर लेते हैं Tiger 3 मूवी के एडवांस बुकिंग कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं अभी तक की। तो इस मूवी ने अभी तक एडवांस बुकिंग कर लिया है 22 करोड़। जहां देखा जाए तो जवान और पठान मूवी की एडवांस बुकिंग कलेक्शन के सामने थोड़ी कम है, लेकिन ये मूवी पहले दिन पर एक अच्छी ओपनिंग ले रही है। अब देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में कितने करोड़ की कमाई कर पा। जहां बात करें इस मूवी के पहले दिन की इंडिया नेट कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं तो ये मूवी पहले दिन पर इंडिया नेट कलेक्शन कर सकती है लगभग 50 करोड़ के आसपास। जहां बात करें इस मूवी के पहले दिन के इंडिया ग्रोस कलेक्शन की तो ये मूवी पहले दिन पर इंडिया ग्रोस कलेक्शन कर सकती है 55 करोड़ के आसपास। अब बात कर लेते हैं इस मूवी के पहले दिन के ओवरसीज की कलेक्शन की, तो इस मूवी ने पहले दिन पर ओवरसीज से कलेक्शन कर लिया है 30 करोड़। जहां बात करें इस मूवी की पहले दिन की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की, तो ये मूवी पहले दिन पर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर सकती है लगभग 90 करोड़ के आसपास। ये कलेक्शन अभी अर्ली एस्टिमेट कलेक्शन है, ऑफिशियल कलेक्शन अभी आना बाकी है। जहां Tiger 3 मूवी फेस्टिवल के दिन पर रिलीज होने के बाद भी इतनी बड़ी ओपनिंग ले रही है, तो ऐसे में देखने वाली बात होगी कि ये मूवी आगे आने वाले दिनों में क्या कमाल कर पाती है और बॉक्स ऑफिस पर क्या नया रिकॉर्ड बना पाती है और 2023 की सबसे बड़ी और सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवी बन पाती है और ये मूवी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हो जाती है 2023 की या फिर नहीं। आप लोगों को क्या लगता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। जहां इस मूवी के कलेक्शन देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि इस मूवी के कलेक्शन लगातार बढ़ने वाली है और रिकॉर्ड तोड़ कमाई करने वाली है Tiger 3। अब ऐसे में देखते हैं कि ये मूवी क्या कमाल कर पाती है और इस साल की सबसे बड़ी और ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी बन पाती है या फिर नहीं, और साथ ही पठान और जवान मूवी की रिकॉर्ड को तोड़ पाती है या फिर नहीं। आप लोगों को क्या लगता है, जवान और पठान मूवी की रिकॉर्ड तोड़ने वाली है या फिर नहीं? ऐसे में तो लग रहा है कि ये मूवी भी 1000 करोड़ की कमाई करने वाली है। अब देखते हैं जवान और पठान मूवी की रिकॉर्ड तोड़ पाती है या फिर नहीं। आप लोगों को क्या लगता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप लोग भी daily box office collection video देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन कॉल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों से बहुत जल्द मिलते हैं और एक नए वीडियो में।